हेलो डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। पावरफुल डिजिटल स्किल्स आप सीख रहे हैं। कोई भी मदद चाहिए मेरे से पूछ सकते हैं आप हमेशा। और करियर बिल्डिंग स्कूल ज्वाइन कीजिए, पावरफुल डिजिटल स्किल सीखिए। आज इस छोटे से वीडियो में एक क्वेश्चन आया है मेरे पास, तो वो क्वेश्चन मैं बताऊंगा नहीं, दिखाऊंगा और उसका फिर करके भी दिखाऊंगा। बड़ा सिंपल है, छोटा सा है, बट लाइक इम्पोर्टेंट है। सो, हमारे पास कैनवा है और मैं क्या करता हूँ कि कैनवा में हमारे पास एक साइज है, ये ये साइज है हमारा बारह सौ सात सौ, और इसमें एक बैकग्राउंड इमेज है और ये ये है ओवरले और इसके ऊपर एक इमेज है और इस इमेज का मैंने सेटिंग कर रखी है। तो इससे एक तो कॉपीराइट का जो इशू है वो ख़त्म हो जाता है, दूसरा ये थोड़ा सा स्टाइलिश भी लगता है और कैनवा से भी डाउनलोड हो जाता है इजीली। तो मैं करके दिखाता हूँ आपको, ये सिंपल स्टेप्स हैं। तो फॉर एग्जांपल मैंने एक नया कैनवास खोला और मुझे एक बनाना है, दिवाली के ऊपर बनाना है सेम चीज़। तो फॉर एग्जांपल ड्राई फ्रूट्स के ऊपर बनाना है। तो इस इमेज के मैंने क्या करने हैं, हाँ ये इमेज मेरे पास यहाँ पर है ऑलरेडी, बट नॉर्मली मैं इसको कॉपी पेस्ट करके डबल कर लेता हूँ। तो एक जो एक जो इमेज है, एक इसमें से दोनों में से एक, उसके ऊपर राइट क्लिक करके एक ऑप्शन आता है यहाँ पर सेट इमेज एज बैकग्राउंड, वो इमेज बैकग्राउंड में सेट हो जाती है और एक हमारे पास अभी भी बची है। बट इससे पहले एक ये इसे बोलते हैं शेप, इस शेप को लगाते हैं हम यहाँ पर और इस तरीके से यहाँ पर। अब दोनों इमेज छुप गई, बट यहाँ पर थ्री डॉट्स में पोजीशन का बटन होता है, पोजीशन में बैकवर्ड। तो अब हमारे पास जो एक इमेज है वो आगे आ गई है, ओवरले बीच में है और एक इमेज बैकग्राउंड में सेट हो गई है। तो ये जो ओवरले है इसका जो कलर है वो कौन डिसाइड करेगा, ये इमेज करेगी। कैसे करेगी, इस इमेज पर राइट क्लिक करेंगे और अप्लाई कलर्स टू पेज करेंगे। तो इसने जो भी कलर्स हैं वो अप्लाई कर दिए हैं। तो इसको पहले सेट कर देते हैं ओवरले को, इसकी ट्रांसपेरेंसी थोड़ी सी कम कर देते हैं जिससे कि थोड़ा सा दिखता रहे इस तरीके से। आप सिक्सटी फाइव सेवेंटी कुछ कर सकते हो। अब बची हमारे पास एक ये इमेज। इस इमेज को भी क्या करते हैं कि बार बार जब हम काम करते हैं, बहुत सारा जब हम काम करते हैं।
तो जब एक इमेज बनानी होती है तो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट हमें बार बार करते हैं, हम लोग ब्लॉग बनाते हैं, ब्लॉग की फीचर्ड इमेज बनाते हैं बार बार, तो फिर हमें एलिमेंट्स में जाके यहाँ पर एक फ्रेम मिलता है, उस फ्रेम को यहाँ पर हम ले लेते हैं और इस आगे वाली इमेज को फ्रेम में लगाते हैं और इसको अपने हिसाब से जहाँ पर ये कटना बंद हो जाए वहां पर रखते हैं और इसको इस तरीके से यहाँ पर हम सेट कर सकते हैं। सेट करने के बाद हम इसका जो है बॉर्डर वगैरह भी सेट कर सकते हैं जो थोड़ा सा अच्छा लगे, ठीक है। तो ये बॉर्डर वगैरह भी हम इसका सेट कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। और भी कलर्स होते हैं इमेज में, अप्लाई कलर्स टू पेज, और भी कलर्स होते हैं, तो डार्क थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है ओवरले के ऊपर। आप परमानेंटली ब्लैक भी रख सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब ये इमेज आ गई, ठीक है। तो ये एक फ्रेम में सेट कर दी हमने, क्योंकि फ्रेम में बार बार लगाएंगे। तो ये चीज़ें बड़ी छोटी हैं, बड़ी स्मार्ट टिप्स हैं, एक्सपीरियंस से आती हैं। अब इस फॉर्मेट का सबसे बड़ा फायदा ये है कि एक तो स्पेशल इफेक्ट आ जाता है, दूसरी मैं यहाँ पर ब्रांडिंग भी कर लेता हूँ अपनी। जैसे कि मुझे ब्रांडिंग करनी है यहाँ पर अपनी, मुझे अपनी ब्रांडिंग भी करनी है जस्ट बाजार, तो फोटो बीच में आ जाता है, फोटो ये बीच में आ जाता है और हमारी ब्रांडिंग यहाँ पर जो है आ जाती है। ब्रांडिंग मैं अच्छे से भी कर लेता हूँ, चलो अच्छी वाली बता देता हूँ आपको, ये हटाता हूँ। अच्छी वाली ब्रांडिंग करनी है तो ऐप्स में जाना है, ऐप्स में जाना है तो आपको यहाँ पे टाइप टाइप करना है टाइप। जब आप यहाँ पे टाइप करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा टाइप ग्रेडियंट। टाइप ग्रेडियंट एक अच्छा है, ब्यूटीफुल फीचर है, और यहाँ पर आप जो भी ब्रांडिंग करना चाहते हो वो लिख दो, ठीक है। और यहाँ से आप अपना जो है फॉन्ट चूज कर लो और फॉन्ट को थोड़ा सा अपने हिसाब से बोल्ड कर लो, वो बहुत ज़रूरी है। तो फॉन्ट हमने कर लिया, फॉन्ट हमने चूज कर लिया। अब हमको जो है कलर वलर चूज करने हैं, तो एक तो मैं वाइट ले लेता हूँ और एक मैं ले लेता हूँ गोल्ड और एक मैं ले लेता हूँ यहाँ से कुछ पिंक टाइप का, ठीक है। तो ये हमारा हो गया है और इसका जो एंगल है वो भी हम यहाँ से चेंज कर देंगे। तो हमारे पास ये तीन कलर हैं, वाइट, गोल्ड, पिंक, ऐसी फीलिंग आ रही है। इसको अपने हिसाब से हम इसका जो एंगल है वो सेट कर सकते हैं। वाइट भी है हमारे पास, गोल्ड भी है, तो पिंक भी है, दिखाता हूँ मैं आपको। तो उसको जब डिजाइन में ऐड किया तो यहाँ पे देखिए वाइट भी आया। तो अब इसे छोटा करना है तो इसको जूम करना पड़ेगा।
इसको ऐसे, और तो ये काफ़ी सुंदर ब्रांडिंग लगेगी। आई होप आपको अच्छा लगा होगा ये। और दूसरी एक और ब्रांडिंग मुझे करनी है, वो करनी है मुझे जेबी डेली न्यूज़ की, ठीक है। तो वो ब्रांडिंग भी हम यहाँ पर करेंगे। इसको अपने हिसाब से आप इसको ना कलर को कैसे भी रख सकते हो, ये आपकी चॉइस है। देखो कैसे भी इसका एंगल जो है आप आ, सेट कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे ये। देखो ऐसे भी कर सकते हो आप इसका एंगल, ऐसे ऐसे भी कर सकते हो। तो तीन कलर आप ऐसे भी लगा सकते हो। तो इसमें फिर से हम एक वाइट लेंगे, फिर से हम एक बार इसमें मैं तो गोल्डन ही लूँगा, और फिर से मैं इसमें एक बार अपना फेवरेट पर्पल लेने वाला हूँ। तो ये कलर यहाँ पर सेट हुआ है, बट इसमें पर्पल जो है दिख नहीं रहा है, तो इसको मुझे हल्का सा ऊपर करना पड़ेगा। देखिए इस तरीके से चीज़ें काम करनी पड़ती हैं। तो ये देखिए एंगल भी सेट हो रहा है, और वाइट भी आ रहा है, गोल्ड भी आ रहा है, और पर्पल भी आ रहा है, है ना, मस्त चीज़। तो ये मैंने अब अपडेट किया, तो अब देखिए ये मेरे पास एक सुंदर सा यहाँ पर आ गया। देखो कलर वगैरह आपकी चॉइस है, वो मैं मना नहीं कर रहा हूँ, but like I am just giving you कि ऑप्शंस क्या क्या हैं कैनवा के अंदर। तो ये अब एक बड़ा अच्छा सा इमेज बनके तैयार हो गया है, ठीक है। क्या लगता है आपको, बेहतरीन? चलिए, तो अब मुझे अगर दूसरी इमेज बनानी होगी, फॉर एग्जांपल मुझे टाटा सॉरी ताजमहल की इमेज बनानी हो, तो मैं इसका सिर्फ डुप्लीकेट करूंगा, या फिर मान के चलिए मेरी इमेज बन गई है, अब मुझे दूसरी इमेज बनानी है, तो दूसरी इमेज बनाने में कोई खास दिक्कत नहीं है। मैं फटाफट से कोई भी इमेज यहाँ पर लेने वाला हूँ। अपलोड्स में गया मैं, मुझे मान के चलिए योगा के ऊपर इमेज बनानी है, तो ये एक बार ले ली मैंने, और एक बार लेके यहाँ लगा दी, एक बार और ली, इसको बैकग्राउंड में लगा दिया, और देखिए इमेज तैयार। तो अब अगली बार मुझे कोई इमेज बनानी है तो एक बार बैकग्राउंड लगा दूंगा, एक बार मैं इसके ऊपर लगा दूंगा। कोई भी इमेज इतना बढ़िया तरीके से हर बार तैयार होने वाली है। वो डिपेंड करता है कि आपकी ब्रांडिंग क्या है, आप किस तरीके से करना चाहते हैं। आप इस शेप को बदल सकते हैं, आप इस जो ये जो शेप है इसको भी आप बदल सकते हैं। शेप को आप जो मर्जी शेप ले सकते हैं, आप अपनी कैनवा में नई शेप बना भी सकते हैं। तो it's it depends on you कि आप कौन सी शेप जो है रखने वाले हैं। यहाँ पे ऑप्शन भी आता है शेप का, नहीं तो आप शेप बना भी सकते हो। आप जाओगे ऐप्स में और यहाँ पर आप ले लोगे शेप, तो आप कोई भी शेप बना सकते हो। देखो ये रहा फ्रेम मेकर, आपकी ब्रांडिंग से मैच करती हुई आप शेप बना सकते हो आपकी ब्रांडिंग से। तो ये मेरे पास एक देखिए आ गया, ये फ्रेम मेकर है। मैं अपनी ब्रांडिंग से मैच करती हुई जो है शेप बना सकता हूँ। देखो ऐसी बनानी है, ऐसी बनानी है, कुछ भी, मतलब पूरी फ्लेक्सिबिलिटी है इसमें। और थोड़ी सी मेहनत करोगे तो और ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी भी इसमें आ जाती है।
देख रहे हो, मतलब कहीं से भी आप कोई भी चीज उठा सकते हो। इसमें और भी बटन्स बन जाते हैं, और भी ऑप्शंस हैं इसमें, मतलब और भी शेप बन जाती है। अभी तो ये इतनी बन रही है, बट और भी होती हैं इसमें। हाँ, मतलब कहीं भी डबल क्लिक करेंगे तो एक बटन बन जाएगा, उस बटन के आधार पे आप अपनी शेप जो है बदल सकते हो आप। ठीक है, तो उसको शेप को देखो, आपको कुछ भी शेप बनानी है तो शेप बन जाएगी यहाँ पर। कुछ भी शेप बनानी है आपको तो डबल क्लिक कर दो, तो देखो मैंने एक नई शेप बना दी यहाँ पे, ऐसा लग रहा है कोई मिसाइलें दाग रहा है। तो ये मैंने एक शेप ली और ये देखिए, तो आप <clears throat> किसी चीज से मिलती जुलती शेप बना सकते हो और उसको अपना जो है फ्रेम यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये फ्रेम मैंने ले लिया और मान के चलिए मुझे जो है अपनी ये इमेज इस फ्रेम में लगानी है, तो देखिए कैसी लगेगी। ठीक है, तो ये फ्रेम देखिए, तो क्योंकि मेरी ब्रांडिंग से मैच करता हुआ फ्रेम है तो ये मैंने फ्रेम बना लिया। ठीक है, मेरी ब्रांड से मैच करता हुआ, बट इस फ्रेम में भी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं। पॉसिबिलिटीज हमेशा रहती हैं कैनवा में, मतलब बहुत सारे फीचर्स हैं, आपकी इमेजिनेशन पर डिपेंड करता है कि इस फ्रेम में भी आप बहुत कुछ कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। शेडो मैंने वाइट कलर की दे दी है यहाँ पे। ठीक है, ग्लो दे सकते हैं आप, देखिए ग्लो दे दिया आपने, ड्रॉप दे दिया, आउटलाइन दे दिया, कर्व्ड दे दिया। तो आपकी ब्रांडिंग से मिलती जुलती चीजें आप कुछ भी यहाँ पर लेकर आ सकते हैं। देखो बहुत बढ़िया फीचर आया ये देखिए। तो इट डिपेंड्स, बाकी सिंपल अगर आप रखना चाहते हैं तो सिंपल भी आप चीज़ों को जो है यहाँ पर रख सकते हैं। ठीक है, तो जैसे मैंने ये शेडो ले लिया तो ये शेडो आ गया इसमें। ठीक है, और इस शेडो का जो कलर है वो भी हमें चूज करना पड़ेगा। कहाँ गया भाई शेडो? <clears throat> दोबारा जाते हैं एडिट में, यहाँ जाते हैं, शेडो दिया है, शेडो का कलर भी हम गोल्डन या कुछ कर सकते हैं। बाकी पेज लिफ्ट आप देख सकते हो, एंगल्ड आप देख सकते हो, बढ़िया लग रहा है एंगल्ड वाला, पेज लिफ्ट सही लग रहा है, कर्व्ड वाला भी ठीक ही लग रहा है, ड्रॉप ठीक लग रहा है, आउटलाइन तो सबसे मस्त है। मैं यहाँ पर एंगल्ड वाला ज़्यादा ले रहा हूँ, एंगल्ड वाला मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है यहाँ पे। <clears throat> तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी जो है फीचर्ड इमेज को और अच्छा बना सकते हो। बाकी आप की कोई और रिक्वायरमेंट हो, कुछ और रिक्वायरमेंट हो तो मुझे बताइए, मैं हमेशा आपकी सेवा में यहाँ पर तैयार हूँ। That's all, thank you very much. Career building school visit कीजिए, बहुत सारे कोर्सेज हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में हैं। Please join and please take my support, because my mission is to make India digital marketing capital. आपकी ज़्यादा से ज़्यादा सेवा करना ही मेरा काम है। दैट्स ऑल. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।